में एक चिज आपको बताना चाहता हूं जैसे कि आपने पिछे वाले वीडियो को काफी लोगों ने देखा था लेकि मैं चाहता हूँ ज्यादा शेयर कीजिए वीडियोस को क्योंकि उससे मेरा भी encouragement होता है और मुझे भी हॉंसरा मिलता है कि मैं ज्यादा वीडियोस बनाओ क्योंकि ज्यादा लोगों को इसे profit हो रहा है तो चलिए, start करते हैं पहले topic से तो जैसे कि हम normally करते हैं topic start करने से पहले कुछ examples देख लेखते हैं ठीक है examples में से हमें easily समझने की समझ आ जाता है कि कौन सी चीज़ का हम topic समझने वाले है किस तरीके से हमें help करने वाले है ठीक है, पहले example देखते है पहले example है, रवी bought five dozen of bananas, तो यह error spot है आपको spot करना, error spot करना इसमें तो आप try कीजिए error spot करने का कि इसमें आपको कहां पर गलती लग रही है रवी bought में, five dozens में या फिर off bananas में या फिर आपको लग रहा है कि यह sentence सही है काफी लोग होंगे जिनको लग रहा होगा इन शेर मार्केट, काफी लोग हैं जिनको लग रहा होगा कि ये सही है और काफी लोग हैं जिनको लग रहा होगा कि ये गलत है, तो अगर आपको सही लग रहा है, तो अगर गलत लग रहा है, तो concept दिमाल में सोचके रख लिजिए कि कहां पर आपको गलती लग रही है, अभी इस तरीके क्या आगे वाले questions हैं लेकिन चलिए concept पर चलते हैं concept की according अगर numbers होते हैं numbers मतलब जिन numbers से हम mathematically चीजें define करते हैं for example thousand हो गया वहाँ पे हम हर लाक हो गया million हो गया, billion हो गया अगर इन से पहले कोई number है number मतलब 1,2,3,4,5,6 numarical कोई भी चीज़न से पहले है तो उसके साथ assorius नहीं लगता मतलब अगर आप कभी बोल रहे हो I have three millions rupees तो वो गलत है यहाँ पर कैसे होगा I have three million rupees ना कि three millions rupees, right जैसे कि अगला है thousand आप कभी भी यह नहीं बोल सकते He had three thousands of loan So, आप नहीं इस तरीके से बोल सकते, right Because आपने three लगा दिया तो वहाँ पर thousand नहीं लग सकता Second, अगर उसके पहले number नहीं है मतलब अगर hundred, million, billion, lakh, crore से पहले number नहीं है तो अगर उससे पहले number नहीं है तो उसके साथ आप assorius लगा सकते हो ठीक है, जैसे कि मैं बोलूँ अगर I lost millions of rupees in the share market कि मैंने share market में लाखों रुपए अपने बरबाद कर दिये I have a lot of pairs of shoe तो उस तरीके से आप लगा सकते हैं Whenever you are putting कि आपके पास जब भी कोई डिजित है, मतलब million, million से आगे कोई डिजित अगर नहीं है कोई number नहीं है तो उनके साथ हा SORES लगा सकते है अब बात करते हैं question जो हमने starting में questions किये थे उनको देखते हैं कितने सही है और कितने questions उनमें से गलत है पहला question है जैसे Ravie bought five dozen of five dozens of bananas तो ये क्या है? ये गलत है इसका सही क्या होगा? Ravie bought five dozen of bananas second is I lost hundreds of rupees in share market तो ये गलत है है सही है बिकस ये नमबर नहीं लगा है जब कोई number नहीं लगा है तो हमें SORES लगा सकते हैं अगला है जैसे He gave me five million rupees तो इस तो राइड और रॉपीज? तो ये राइड और रॉपीज? तो ये वहाँ पर क्या होगा? He gave me five million rupees का भी भी SORES नहीं लगा नमबर के साल अगला है जैसे He's buying two pair of shoes तो यहाँ पर क्या होगा? He's buying two pair of shoes तो यहाँ पर क्या होगा? तो यहाँ पर क्या होगा? तो यहाँ पर two लगा है लेकिन SORES लगा है तो यहाँ पर क्या है तो यहाँ पर लगाने की कोशिश मत कीजिए अदर्वाइस आपका गलत हो जाएगा अब चलते हांगे अब इस तरीके के वीडियो अलजस्ट्वाइब की मैं आपके लिए बनाता नहीं जादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को अगर आप इस तरीके की सीरिज देखना चाहते हो आज इवनिंग में एक और वीडियो आपके लिए अपलोड कर रहा हूँ और वो वीडियो जादा इंपॉर्टन्ट है क्योंकि उस वीडियो में आपको बहुत जादा चीजिए ऐसी हैं जो आपके कांसेट को क्लिय करेंगी थैंक्स वाचिंग, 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 थैंक्यू